जोहार, जय Mulnivasi, मैं संकेत और आप देख रहे हैं MNTv. भारत में पत्रकारिता का स्तर कुछ इस कदर नीचे गिर गया है कि अब विपक्षी दलों ने कुछ डिबेट शोज व उनके एंकरों के बहिष्कार की घोषणा की है। एक तरफ सरकार की आलोचना करने वाले पत्रकारों को धमकाया जाता है, जेलों में बंद कराया जाता है या फिर उन्हें मार दिया जाता है, तो दूसरी तरफ सरकार की गोद में बैठकर सरकार की वाहवाही करने वालों को इनाम पे इनाम दिए जाते हैं। इंडिया गठबंधन ने अपनी पहली समन्वय समिति की पहली बैठक में उन न्यूज़ एंकरों की एक सूची बनाने का फैसला किया है जिनके शो का गठबंधन के दलों द्वारा बहिष्कार किया जाएगा। कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने बेंगलुरु और मुंबई की बैठकों में यह संकेत दिया था कि गठबंधन के घटकों के बीच प्रोपेगेंडा मीडिया का मुकाबला करने की रणनीति पर भी चर्चा की जाएगी। समन्वय समिति ने मुंबई बैठक के बाद गठित मीडिया सब कमेटी को उन टीवी एंकरों का नाम देने और उनका बहिष्कार करने के लिए अधिकृत किया है जो कथित तौर पर विपक्षी दलों के प्रति शत्रुतापूर्ण रहे हैं। इन एंकरों में भारत 24 की रूबिका लियाकत, इंडिया टुडे के गौरव सावंत और शिव अरूर, इंडिया टीवी की प्राची पराशर, टाइम्स नाउ भारत की नविका कुमार और सुशांत सिन्हा, रिपब्लिकन भारत के अर्नब गोस्वामी, आज तक की चित्रा त्रिपाठी और सुधीर चौधरी, नेटवर्क 18 के अमीश देवगन, आनंद नरसिम्हन और अमन चोपड़ा, डीडी न्यूज के अशोक श्रीवास्तव और भारत एक्सप्रेस की अदिति त्यागी इनके नाम शामिल है। समन्वय समिति की बैठक में भाग लेने वाले सभी 12 दलों की ओर से बोलते हुए कांग्रेस के संगठन महासचिव के सी वेणुगोपाल ने कहा कि समन्वय समिति ने मीडिया सब कमेटी को उन एंकरों के नाम तय करने के लिए अधिकृत किया है जिनके शो पर इंडिया गठबंधन का कोई भी दल अपना प्रतिनिधि नहीं भेजेगा। इस बैठक में सीट बंटवारे पर पहले दौर की चर्चा भी हुई, जिसके जटिल होने की संभावना है। वेणुगोपाल ने कहा कि इंडिया गठबंधन की 24 पार्टियों के बीच सीट बंटवारे की बातचीत को जल्द से जल्द अंतिम रूप दिया जाएगा। महत्वपूर्ण रूप से उन्होंने यह भी जोड़ा कि गठबंधन देश में जाति जनगणना का भी मुद्दा उठाएगा। मुंबई बैठक में पारित राजनीतिक प्रस्ताव में जाति जनगणना का मुद्दा स्पष्ट रूप से नदारद था। कुछ खबरों में ऐसा होने की मूल वजह इस मुद्दे के बारे में टीएमसी की अनिर्णय स्थिति को बताया गया था।
हालांकि अधिकांश क्षेत्रीय दल, विशेष रूप से समाजवादी पार्टी, जनता दल यूनाइटेड और राष्ट्रीय जनता दल जैसी समाजवादी पार्टियां पहले से ही देश भर में जातवार जनगणना कराए जाने के पक्ष में अभियान चला रही है। पिछले महीने मुंबई की बैठक से पहले बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कहा था कि उनके यहाँ राज्य स्तरीय जातीय जनगणना पहले ही पूरी हो चुकी है और अंतिम रिपोर्ट जल्द ही आनी चाहिए। अन्य विपक्षी दलों के भी जातीय जनगणना की मांग करने की संभावना है। यह एक ऐसा मुद्दा है जो मोदी सरकार के लिए परेशानी का सबब बन सकता है, बन सकता नहीं है, बन गया है, जो फिलहाल अनिर्णय की स्थिति में है। यह पूछे जाने पर कि क्या गठबंधन के सभी दल जाति जनगणना के पक्ष में है, वेणुगोपाल ने कहा कि यह निर्णय बैठक में उपस्थित प्रतिनिधियों द्वारा लिया गया था। उन्होंने कहा, जो लोग यहाँ मौजूद हैं उन्होंने ये बातें तय की, हम दूसरों से भी बात करने जा रहे हैं। बुधवार 13 सितंबर की बैठक नई दिल्ली में एनसीपी प्रमुख शरद पवार के आवास पर हुई और इसमें 26 दलों के 26 दलों के गठबंधन के 12 प्रतिनिधि, जिसमें Sharad Pawar NCP, KC Venugopal Congress, TR Baalu DMK, Tejashwi Yadav RJD, Sanjay Raut Shiv Sena Uddhav Thackeray, Sanjay Jha JDU, Hemant Soren Jharkhand Mukti Morcha, Raghav Chadha AAP, D Raja CPI, Omar Abdullah National Conference, Mehbooba Mufti PDP और जावेद अली समाजवादी पार्टी की ओर से बैठक में शामिल थे। टीएमसी के अभिषेक अभिषेक बैनर्जी बैठक में शामिल नहीं हो सके क्योंकि उन्हें कोलकाता में ईडी ने समन किया हुआ था। वेणुगोपाल ने अभिषेक बैनर्जी की अनुपस्थिति का हवाला देते हुए विपक्षी नेताओं के खिलाफ मोदी सरकार द्वारा जांच एजेंसियों के कथित दुरुपयोग की आलोचना की। उन्होंने कहा कि अभिषेक बैनर्जी बैठक में शामिल नहीं हो सके क्योंकि उन्हें ईडी ने समन किया है, जो भारतीय जनता पार्टी की ओर से और प्रधानमंत्री की प्रतिशोध की राजनीति का नतीजा है। अभिषेक बनर्जी राज्य में स्कूल नौकरियां घोटाले की जांच के सिलसिले में ईडी के सामने पेश हुए थे। इससे पहले उनके पार्टी ने Twitter पर लिखा था कि वे धमकाने की तरकीबों के सामने नहीं झुकेंगे। बैठक के बाद संवाददाताओं से बात करते हुए उमर अब्दुल्ला ने कहा कि उन्होंने इस बात का जिक्र किया है कि सीट बंटवारे की व्यवस्था में ऐसी सीटों पर ध्यान होना चाहिए जहां इंडिया गठबंधन के दलों के पास वह सीट नहीं है। उन्होंने कहा कि मैंने जो प्रस्ताव रखा और जिस बात पर हमें चर्चा करनी होगी उनमें उनमें से एक यह है कि जो सीटें पहले से ही इंडिया गठबंधन के सदस्यों के पास है उन पर चर्चा नहीं होनी चाहिए। हमें उन सीटों पर चर्चा करनी चाहिए जो भाजपा या एनडीए या उन पार्टियों के पास है जो इनमें से किसी भी गठबंधन का हिस्सा नहीं है, क्योंकि जो सीटें गठबंधन सदस्यों के पास है उन पर तब तक चर्चा नहीं होनी चाहिए जब तक कि जिस पार्टी के पास वो सीट है वो इसे छोड़ने को तैयार ना हो। गठबंधन ने अक्टूबर के पहले हफ्ते में चुनावी राज्य मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में अपनी पहली संयुक्त रैली आयोजित करने का भी फैसला किया है। कहा गया है कि वहां बढ़ती महंगाई, बेरोजगारी और भाजपा के बड़े पैमाने पर भ्रष्टाचार के मुद्दे को उठाया जाएगा।